आप लोग काभी अभी घबराय हुए चल रहो, काफी mail आते हैं, chatting के थूँ काफी लोग बात करते हैं, parents काफी बात कर रहे हैं, आज कल chatting के थूँ, हमने free में mentorship हमारे चैनल पर चालो की हुई है, तो काफी parents query करते रहे हैं, और अभी पिछले कुछ दिनों से बात करके लिए बा कि 10 दिन में IP MAT निकाल लो 15 दिन में IP MAT निकाल लेकिन हाँ यह जो 10-15 दिन बचे इसमें आप अपनी rank improve कर सकते हो लाइक आपकी जो भी rank आने वाली IP MAT इंदौर में या किसी भी zip mat रहो तक में आप improve कैसे करो उसका एक में तरीका बता सकता हूँ तो बस उसको follow कर लो तो आपकी rank चरूर इंप्रूव होगी और हो सकता है कि आप इंदौर भी निकाल लो तो चलो शुरू करते हैं आज का और जो लोग मेरे बारे में ज्यादा नहीं जानते तो बस इत्ता सा देख लो बाकी बताने की जवरती नहीं और ज्यादा जानना है त आज करें वीडियो होने वाले 900 तो ही गया होंगे वह पूरा देख लो तो मेरे बारे में सब कुछ जान जाओगे ठीक है चलो शुरू करते हैं ठीक है अच्छा ये भी आज कल में ये भी लिखने लगाओ यूर कॉन्फिदेंस इता अनली की टू यूर सक्सस समझ रहे हो य अगर आप में क्योंफिदेंस इनी है आप कोई भी एक्जाम नहीं निकाल पाःगे और अगर अगर कवड़ेंस है तो हो सकते है बहुत तब वह बहुत रहे आजा है तो भी आप निकाल लो तो पोरा का पोरा खेल सिर्फ कवड़ेंस का उता हा है जो लोग मुझे अच्छ स से जानते हैं ठीक है अभी वो लोग वीडियो भी सुन रहा होंगे कमेंट सेक्शन में बताना उनको पताय में कितना कॉंफिडेंट रहता हूँ अपने कंटेंट को ले ठीक है तो वही कॉंफिडेंट सब आप में चाहिए ठीक और हां अभी कुछ टिप्स बताने से पहले में एक चीज बता देता हूँ अगर आपको कोई भी परिशानी आ रहे हो डी मोटिवेशन हो रहा हो परिशान हो रहे हो है ना कुछ भी आपको प्रेशर लग रहा हो तो आप अपना नाम सिटी सिटी तो बस इसलिए कि मुझे पता चल जाए कि आप कुन से सिटी से बोलते हो बात कर रहे हो 10-12 के परसेंट है ना और आपका जो भी कंसर्ण है वो आप हमारी वेबसाइट www.catitmed.com इस पे जाके आप पूरी डिटेल भरके अपना जो भी कंसर्ण है वो पूछ सकते हो अचा कंसर्ण में जितना डिटेल में पूछोगे उत्ता अच्छा मुझे गाइट करने में लगेगा लाइक आप अपने ये सब 10-12 के परसेंट बता सकते हो अगर आप मॉक टेस्ट दे रहे हो तो उसमें आवरेज आपकी क्या रेंक आ रही है क्या स्कोर आ रहे हैं वो सब बताओ तो मुझे गाइट करने में असानी होगी ठीक है और आखरी में आप जो भी मुझे से पूछना चाह रहे हो तो मैं अपनी तरफ से कोशिश करूँगा कि मैं आपको एक अच्छे धोर नहीं करना है तो सिर्फ एक काम करना है और उसमें आपका फायदा क्या होगा तीनों सेक्षन का आपका भला होगा यह ना नॉर्मल हम पढ़ाई करने तो एक बार में एक सेक्षन की पढ़ाई करेंगे कि हम या तो मैट्स करेंगे या डियलर करेंगे या वर्बल और mock test देना कैसे यह आज तक मैं बता रहा हूँ अगर मेरी per day 20 बच्चों से बात होती है तो मैं यह पाता हूँ कि 19 students को mock test देना आते ही नहीं है भले ही वो कितने ही intelligent क्यों ना हो 10-12 में भले ही उनका 98-99% क्यों ना आयो लेकिन जब उनसे बात करता हूँ तो मुझे feel होता है क क्यार इसको तो mock test देना ही नहीं आता है यह exam में तो इसका ऐसे कैसे होगा और मैंको बहुत दुख होता है क्योंकि वो capable है IP Mat indoor निकालने के लेकिन उसको mock test देना नहीं आर तो IP Mat indoor कैसे निकालेगा point समझ रहा हूँ तो आप mock test कैसे तो यह सीख लो इस वीडियो में ठीक है औ और उसके बाद भी कोई डाउट हो तो मैंने चैटिंग का बताई दिया 24 hours के अंदर में reply कर दूँगा mock test रोज कम से कम एक दिन नहीं है और अगर आप रोहतक इंदोर सब दे रहा हो तो दिन में एक रोहतक का टेस्ट दे लो एक उंदोर का टेस्ट दे लो जिपमेट के भले आयम इंदोर के बाद दे लेना आप 23 में के बाद दे लेना लेकिन रोज एक रोहतक का और रोज एक आप इंदोर का टेस्ट जरूर दो प्लस एनालिसिस कैसे करो जैसे आपका टू आर्ट का पेपर है ध्यान से देखना आप क्या करो टू आर्स प्लस टू आर्स का मोख मानके चलो ठीक है इस टू आर्स में तो आपने पेपर दे लिया इसके बाद 10-15-20 मिनिट का ब्रेक लेलो जो लेना लेकिन तुरंत आदे घंटे से ज्याद का ब्रेक मत लेना एसा नहीं कि सुबह मोख द अंसर में आया है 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 ना देखो शॉट अंसर में दिल पर हात रख के अभी कमेंट सेक्शन में बता देना मैं जो अच्छे बच्चे भी देख रहा हूं वो 24 थे 32 के एवरेज मार्क्स ला रहे हैं आप इन में से फॉलो कर रहे हो तो देखना है ना मोख टेस्ट का एक ऑन अंसर तो मार अच्छा है है ना हम जादे स्कोड आ रहे हैं एम सी क्यू अच्छा नहीं है इन शॉट अंसर में फिर जब मैं पूसता हूं नंबर किते आ रहे हैं बोलते है 24 या 32 अब मैं मनी मन सूचता हूं यह खुद अपने मुझ से क्यों बोल रहे है कि इस से अच्छ है अगर 24 या 32 ला रहे हो तो तो आपका कट-off निकल जाएगा लेकिन मुझे लगता है मैं आपको जानता हूं जिन बच्छों को मैं जानता हूं मुझे लगता है उनका कैलिवर उससे ज्यादा का है वो 32 में क्यों खुश हो रहे हैं पॉइंट समध रहे हो अगर आपका स्टे आपका 32 से जाए 24 से जादा कैसे यह कैसे पता चलेगा तो इसका तरीका क्या है ध्यान से समधना आप जब आदे घंटे के बाद एनालेसिस करोगे पूरे 15 कोश्चन को आप एनालाइस करो फिर उसमें देखो कि आपसे कित्ते बन सकते थे देखो जो टफ हैं है ना अब का पूरा का पूरा ध्यान उन तीन कोश्चन पे है जिसके कारण आप अपना कबाड़ा कर रहे हो अब लाइक मेरे भी कैट में देखो 99.97 इस बार ही आया है मैंने भी 22 कोश्चन थे कौंट में मैंने भी 14 या 15 नहीं किया था तो 22 से मैं में बी 5-6 कोश्चन छोड़ रहा तो यह जो कैट हो गया आई पी में टेंदोर होगे बड़े बड़े एक्जाम होगे इसमें कोश्चन छोड़ना भी इंपॉर्टेंट होता है इस बात को क्यों नहीं समझ रहे हो लेकिन वो जो कोश्चन करने ही नहीं है उन कोश्चन को करने के चकर में आप 6 या 7-8 करीबा जाते हैं तो अगर आफ तफ कोश्चन को पिल्कुल एग्नोर करोगे सिर्फ एजी और मीडियम पे टार्गेट करोगे और अपना दिमाग खुला रखोगे है न कि ये कोश्चन अच्छ है टाइप का हमने यहां पे इस माटेरियल में किया था ये टाइप का कोश्च में मेरा मानना 10 questions easily बना सकते हो और अपने दिल पे हाथ रखके बोलना या comment section में होताना क्या analysis के बाद आपको ये नहीं लगता कि 10 तो मुझस से बन सकते थे तो अगर 10 बन सकते थे तो आपके 40 marks क्यों नहीं आ रहे point समझे तो आपके 40 plus marks आने चाहिए short answer में अगर हमारी ये अच्छे level की तैयारी है तो और अगर हमारे अच्छे level की तैयारी नहीं है तो अगर आप में से कई लोग ऐसे भी होंगे जिनको लगता होगा उनकी math सची नहीं है तो भी देखना 6 to 8 questions तो वो भी पकड़ लेंगे क कि हाँ यार 6 to 8 तो मुझसे भी बन सकते थे यहने 24 to 32 मेरे आ सकते थे तो मेरा मानना है अगर आपकी math सची नहीं है लेकिन आपको mock test देना आता है तो आप 24 से 32 marks ला सकते थे point समझे अब mcq section पर आते हैं quant के अचा mail हो chatting जो भी आती मेरे पास सब यहीं बोलते हैं कि sir quant तो हमारा short answer अच्छा जा रहा है mcq अच्छा नहीं जा रहा mcq में on an average में अच्छे बच्चों का score बता रहा हूं अच्छे बच्चे भी score क्या कर रहे है 40 to 45 marks हाँ एकदम ही जो topper type का बच्चा है वो 50 प्लस ला रहा है 60 प्लस ला रहा है लेकिन on an average average बता रहा हूं 40 to 50 marks 45 भी छोड़ो चलो 40 to 50 marks ला रहे हैं बच्चे अब 40 to 50 marks में सिर में पड़े हूँ हाँ आपके कई teacher आपको आते हैं तित्ता कर लो cutoff निकल जाए उत्ता कर लो cutoff निकाल के कौन से जंडे कार दो गया top करने की सोच और आपको पर जित्ता knowledge उसी knowledge में आप top कर सकते हो यह क्यों भूल रहे हो आपको लगता है कि यह मानलो x एक बच्चा है y एक बच्चा है आपको लगता है कि x टॉपर है तो आपको लगता है कि यार वो x के अगर 40 marks है तो मेरे to 20 आएंगे मैं एक चीज के 20 देता हूं कि अगर मुझे paper देना अच्छे से आता है तो मैं number x से ज्यादा ला सकता हूं भले ही knowledge x में ज्यादा है यह point समझों और इसका भी चलो प्रूफ करते हैं आप जिसको भी topper समझते हो हैना 2-3 बच्चे उठाओ अपने institute के हैना हैना मानलो 3 topper है x y और z ठीक है औ यह हो आप यह खुश ठीक है कुछ मत करो आप अपने marks देखो और यह मत देखो कि आपके mcq कितने number का होता है 120 marks का होता है और अगर मान लो difference है भी तो वही जब मैं analysis की बताऊंगा जब आप मौका analysis करोगे जब आप मौका analysis करोगे तो आप ये पाऊगे कि यार मेरे तो ये x से भी जादा आ सकते थे तो वो x काय का topper इसलिए बोल रहाओ knowledge कितना भी हो paper देना सीख लो ये मेरी बातें ध्यान रखो आप कितने भी branded कितने बड़े institute चले आओ ये बातें कोई नहीं सिखाने वाला आपको ये बातें सिर्फ अंश्यवगर वाली सिखाएगा आपको ठीक है तो ये ची ध्यान रखो आपकी मैं सच्ची हो आपकी मैं सच्ची ना हो आप वो X को पीछे कर सकते हो ये बस लेकिन confidence तो आपी का चाहिए मेरी में confidence होगा मैं ले आऊँगा आप में होगा आप भी ले आऊँगा ठीक है अब mock में MCQ केसे देना है भाई इसका मैंने एक बहुत अच्छा वीडियो बनाया है मेरी लाश्ट के एक दो चार वीडियो देखना जिसमें मैंने DILR के पूरे सारों के जित्ते भी अभी तक होए 2019 से 2023 तक के सारे के सारे DILR मैंने एकी वीडियो में सॉल करके आपको बता दिये और किसी में भी 10 मिनिट से आदा नहीं लगा तो अब अगर हम सोचें कि अगर हमारी मैं भले अच्छी है की नहीं है अगर लेकिन हम शुरू के 10 मिनिट्स में DILR का जो भी IAM Indoor सेट पूछने वाला है वो अगर हम कर दें तो 10 मिनिट में ही हमारे 20 मार्क्स पक्के हो गए ठीक है और 10 मिनिट यह मैं मैक्सिमम बोल रहा हूँ पिछले 2 साल से जो आ रहा है वो तो 5 मिनिट में ही हो रहा है ठीक है तो हम तो मैक्सिमम लेके चलें कि 10 मिनिट में भी अगर आ गए तो उसको छोड़ने का decision दो मिनिट में ले लेना समझ रहे हो अगर set easy है तो पांच मिनिट में बना लो थोड़ा सा मीडिया में 10 मिनिट में बना लो और अगर tough है दो मिनिट में छोड़ दो तो हर possibility में में बिन-बिन situation रहेगी आप ही की जीत होगी तो अगर वो एक्स टॉपर है वो डियलर के set में 15 मिनिट लगा ने के बात भी नहीं कर पा रहा तो उसका फिर होना भी नहीं है और आप टॉपर नहीं हो लेकिन अगर छोड़ने का decision दो मिनिट में ले अगर इस strategy से चलोगे यह वाली strategy अगर आपने फॉलो की और आपने मैं उता रहा हूं 30 questions में से minimum बोल रहा हूं minimum 15 question भी target किये तो आपके 60 marks आ जाएंगे अच्छे अच्छे बच्चों के नहीं आ रहे हैं 60 marks mcq के mark में और हम जब भी analysis बताते हैं है आप मेरे पीवाइक की solution देख लो आप हमेशा पाओगे कि आपसे minimum 15 क्या मेरे analysis के बाद तो आपको इसा लगे है कि हम तो 20 प्लस question कर सकते थी सिर्फ mcq में मैं तो आप 20 प्लस नहीं भी करोगे 15 कर लोगे तो भी 60 marks आ जाएंगे तो यह सब छोटे छोटे तरीके हैं जिससे आपको एक्जाम में rank लाने में help होगी ठीक है प्लस अब आतें verbal ability में तो verbal ability में देखो mock test कही थूरू practice करो प्लस अगर आपको लगता है कि आपका para jumbles अच्छा नहीं है तो रोज का एक target बना लो कि आप मुझे 20 para jumbles जब तक IPM नहीं हो रहा रोज 20 20 para jumbles करने बस इत्ता कर ल है इत्तिसारी query में उसके हसाब से बनाएं तो normally जो verbal के लिए भी मेरे पास query आई है उसमें बचों का concern यही था कि sir RC तो अगर बनता है तो बन जाता है नहीं बनता तो नहीं बनता टाई यह maximum बच्छों का यही था लेकिन आप para jumbles ऐसा है कि जो constantly यहने कई बच्छों से बन र रहा है तो जिन से नहीं बन रहा है उनको मेरी एक ही suggestion है कि आप रोज आज से लेके जब तक IPM ना हो जाए रोज 20 तो 25 पर जंबल रोज लगा एसा नहीं कि आज ही के दिन दो 300 लगा लिए नहीं रोज 25 से 30 लगाओ 20 25 30 जित्तिक चाओ और cat के pyqs जरूर कर लो para jumbles पस RC मत कर आना cat के last 4-5 years के लेकिन परा jumble critical reasoning type के question cat के आप कर लो last 5-6 years के ठीक है तो उम्मीद है यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को subscribe करो और comment section में कुछ testimony तो बताई दो यार एकती महनत करता हूं आपके लिए तो चलो thanks for watching this video